पितृपक्ष में हर घर में अलग अलग तरह के तीन से चार प्रकार के वड़े बनते हैं, पर आज की ये रेसिपी आपकी मेहनत और समय दोनों बचाएगी। एक बड़े बर्तन में ले लेंगे
वन फोर्थ कप छिलके वाली मूंग दाल, दो चम्मच छिलके वाली उड़द दाल, वन फोर्थ कप चना दाल, वन फोर्थ कप मोठ, वन फोर्थ कप बरबट्टी। इन सभी को अच्छे से धो लेना है।
इन सभी बीन्स और दालों में से आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं।
ऊपर तक पानी भरकर पाँच से छः घंटे के लिए भिगाकर रख देंगे। किसी किसी पूजा में अलग अलग तरह के बड़े बनाने होते हैं, पर मैं हमेशा इस तरह से मिक्स दाल का वड़ा बना लेती हूँ। एक ही बार में सभी काम हो जाता है।
ये भीग कर रेडी है, इसका पानी निकाल देंगे और एक्स्ट्रा पानी छन्नी पर रखकर निकल जाने देंगे। एक ग्राइंडर में एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया और एक छोटा चम्मच जीरा लेंगे। इसमें ही सभी भीगे हुए इंग्रेडिएंट एक साथ डाल देंगे और पल्स मोड पर चलाते हुए दरदरा ग्राइंड कर लेना है। बिना पानी डाले ग्राइंड करना है, बीच-बीच में ओपन करके चलाते रहें। अगर आपको रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आ रही है, प्लीज़ लाइक शेयर कीजिए और मुझे ये बताइए आप लोग ये रेसिपी कहाँ से देख रहे हैं। मुझे ये जानना बहुत अच्छा लगता है। इसे एक बर्तन में निकाल लेना है। इस तरह का दरदरा सा ग्राइंड करना है, इससे टेस्ट और बढ़ जाता है। अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हींग, आधा चम्मच आमचूर पाउडर, दो बड़े चम्मच अदरक, हरी मिर्च, लहसुन कुटा हुआ, एक मुट्ठी बारीक कटा हुआ हरा धनिया और 20 से 25 कड़ी पत्ते को महीन महीन चॉप्ड करके इसमें ही डाल देना है।
एक चम्मच नमक मिक्स कर लेंगे।
इसे बहुत अच्छे से फेंटिएगा, वड़े अंदर से बहुत ही फूले फूले और फ्लफी बनते हैं। मैं आज आपको दो तरह के वड़े बनाना बताऊंगी। बनाने के जस्ट पहले एक बड़ा चम्मच गर्मा गर्म तेल डालिए और मिक्स कर लीजिए। गरम तेल इसमें मोयन का काम करता है, इसकी वजह से बड़ा ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। वड़े को शेप देने के लिए थोड़ा-थोड़ा बैटर हाथ में उठाइए और दोनों हाथों से इसे दबा दीजिए, एकदम परफेक्ट शेप आ जाएगा। कोई भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। तेल गर्म हो जाने के बाद फ्लेम को मीडियम कर दीजिए। जितने तेल में आसानी से आए उतने बड़े डाल देना है। लगभग 30 से 40 सेकंड तक या फिर ऊपर का कवर हल्का सा हार्ड होने तक कुक कर लीजिए और फटाफट इसे एक छन्नी में निकालते जाइए। अभी हम कच्चे वड़े ही निकाल रहे हैं, बाद में इसे और फ्राई करेंगे। इसकी वजह से ये फूले फूले भी बनेंगे और ऊपर से क्रिस्पी भी रहेंगे।
सेम तरीके से सभी वड़े बना लेने हैं। ठंडा हो जाने के बाद हाई फ्लेम पर इसे फटाफट तल लीजिए। बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी वड़े बनते हैं। जैसे रोड साइड वड़े मिलते हैं, बिल्कुल वैसा ही टेस्ट भी आएगा और उतना ही क्रिस्पी भी बनेगा। दूसरे टाइप के crispy vada बनाने के लिए हमें इस तरह के छोटे-छोटे बॉल्स बनाना है। गर्मा गर्म तेल में इसे डाल दीजिए। 30 से 40 सेकंड में निकाल लेना है। इस समय इसे पलटने की भी ज़रूरत नहीं है। जैसे ही ऊपर का कवर हार्ड हो जाए, छन्नी में निकालते जाइए। सेम तरीके से सभी फ्राई कर लेंगे। जब ये गरम है तभी हमें इसे कटोरी या फिर प्लेट से दबाकर फ्लैट कर देना है। जितना पतला वड़ा आप बनाना चाहते हैं उतना पतला कर सकते हैं। ये वड़ा बहुत ही क्रिस्पी बनता है, तलने में समय भी कम लगता है। अभी हमने इसे 30 से 40 सेकंड ही कुक किया है। जब डबल से हम इसे फ्राई करेंगे, मीडियम टू हाई फ्लेम पर करेंगे, बहुत ही झटपट बन जाता है। और गेस्ट आने के समय भी आप इसे आसानी से एक बार कुक करके फ्लैट करके रख सकते हैं और जब गेस्ट आए फटाफट फ्राई कर लीजिए। तेल गरम हो जाने के बाद फ्लेम को मीडियम टू हाई रहने देना है और जितने बड़े आसानी से तेल में आ जाए उतने डालकर पलटते हुए तल लीजिए। बहुत ही जल्दी से ये कुक हो जाएंगे। फ्राई हो जाने के बाद इन्हें भी छन्नी में ही निकालना है। छन्नी में निकालने से ये नीचे से ठंडे तो जल्दी से हो जाते हैं, पर काफ़ी देर तक क्रिस्पी के क्रिस्पी रहते हैं, सॉगी नहीं होते हैं। सेम तरीके से बाकी बचे हुए बड़े भी तल लेना है। एकदम क्रिस्पी करारे बने हैं। चलिए मैं इसे तोड़कर भी दिखा देती हूँ और ये भी दिखा देती हूँ दोनों किस तरह से अलग-अलग बने हैं। जो छोटे वाले हमने बनाए थे वो फूले फूले बने हैं, अंदर से सॉफ्ट हैं, और जिन्हें हमने कटोरी से प्रेस करके बनाया था वो पतले हैं और क्रिस्पी है। अब आपको जिस तरह के भी बड़े पसंद हो उस तरह से बना सकते हैं। टेस्ट में दोनों ही बहुत अच्छे लगते हैं। इस तरह के वड़े को बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। बाय बाय। बहुत ही टेस्टी बने हैं, एकदम क्रिस्पी करारे बने हैं।